हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे सुपर फास्ट स्टडी पे। मैं हूं तरुण वर्मा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपका सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला लैब टेक्नीशियन का पोस्ट निकला हुआ है और उसकी तैयारी मैं आपको करा रहा हूं। और उस उसका एग्ज़ाम जो है वो डेढ़ सौ नंबर का होगा, वन फिफ्टी मार्क्स का होगा, जिसमें से आपके हंड्रेड नंबर यानी सौ नंबर का आपका विज्ञान से प्रश्न पूछे जाएंगे और उसी की मैं तैयारी करा रहा हूँ। और इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों के क्वेश्चंस रहेंगे और ये हंड्रेड नंबर का रहेगा, मतलब पचहत्तर परसेंट जो आपके मार्क्स हैं वो सिर्फ साइंस से आएंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये इसका पांचवा पार्ट है, इससे पहले मैंने चार पार्ट मेरे चैनल पे अपलोड कर चुके हैं और आप चाहें तो इसके सिलेबस भी देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन मिल जाएं और सारे वीडियो मिल जाएं। तो चलिए स्टार्ट करते, ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए। पहला है हमारा, शक्कर के घोल का तापमान बढ़ाने पर शक्कर की विलेयता बढ़ती है। यानी कि शक्कर का जो घोल है, अगर हम उसका तापमान बढ़ाते हैं तो शक्कर की विलेयता बढ़ेगी, यानी कि अगर तापमान बढ़ाएंगे पानी का तो ज़्यादा शक्कर उसमें घोला जा सकता है पानी में। भोजन का पाचन मुख्यतः किस अंग के द्वारा होता है? तो भोजन का पाचन जो है वो मुख्यतः छोटी आंत के द्वारा होता है। तो छोटी, हमारे शरीर में दो आंत होती है, एक बड़ी आंत होती है, एक छोटी आंत होती है। छोटी आंत में जो है भोजन का मुख्य पाचन होता है। छोटी आंत की लंबाई लगभग 22 फुट के आसपास होती है, जबकि आपकी बड़ी बड़ी आंत जो है उसकी लंबाई 5 से 7 फुट के आसपास रहती है। निकट दृष्टि दोष का कारण है नेत्र गोलकों का दीर्घीकरण। तो निकट दृष्टि दोष का, का कारण है नेत्र गोलकों का दृष्टिकरण। देखिए यहाँ पे कंफ्यूजन, बहुत लोगों को ये कंफ्यूजन होता है कि निकट दृष्टि दोष में क्या होता है। तो जैसे इसमें उल्टा है, निकट दृष्टि दोष है मतलब निकट की चीज़ें अच्छी दिखेंगी, पास की चीज़ें साफ दिखेंगी, लेकिन दूर की चीज़ें नहीं दिखेंगी। वैसे ही दूर दृष्टि दोष है, इसका मतलब यह है कि दूर की चीज़ें साफ दिखाई देंगी लेकिन पास की चीज़ें साफ नहीं दिखाई देंगी। और चलिए आगे देखते हैं, कुनैन किससे प्राप्त किया जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो कुनैन जो है वो सिनकोना के पौधे से प्राप्त किया जाता है, सिनकोना से प्राप्त किया जाता है। शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड CO2 को आपका कहा, शुष्क बर्फ कहा जाता है। ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑक्सीजन की खोज जे प्रिस्टले प्रिस्टले ने की थी, जे प्रिस्टले ने। तो दोस्तों एक चीज़ और मैं बता रहा हूँ, एक थर्ड पार्ट में एक छोटी सी मेरे से गलती हो गई है, वहाँ पे मैंने प्रोटीन की खोज कह दिया है, वो है प्रोटॉन की खोज है। प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने की थी, वहाँ मैंने गलती से प्रोटॉन को प्रोटीन पढ़ दिया था, तो आप उसको देख लेंगे एक बार। अच्छा आगे बढ़ते हैं। एक प्रेशर कुकर खाना पकाने में लगे समय को घटा देता है क्योंकि, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बार बार आ रहा है, तो ये अच्छा है, आपका रिवीजन हो जाएगा। कुकर के अंदर का क्वथनांक बढ़ जाता है, जिसके कारण प्रेशर कुकर में जो खाना है वो जल्दी पक जाता है।
दूरबीन का प्रयोग किया जाता है दूर स्थित वस्तुओं को देखने के लिए, तो आपको मालूम ही है। न्यूमिस्मेटिक्स क्या है? न्यूमिस्मेटिक्स जो है सिक्कों एवं धातुओं का अध्ययन को न्यूमिस्मेटिक कहा जाता है। सिक्कों एवं धातुओं के अध्ययन को न्यूमिस्मेटिक्स कहा जाता है। न्यूमिस्मेटिक्स न्यूमिस्मेटिक्स। कौन सा पदार्थ पीने के पानी को शुद्ध करने हेतु बड़े पैमाने पर प्रयुक्त होता है? तो पीने के पानी जो कि आपके नगर पालिका से आता है, जो टैंक में, उसमें क्लोरीन क्लोरीन मिला रहता है। क्लोरीन क्लोरीन से पानी को प्यूरिफाई किया जाता है। जो भी डस्ट कंटामिनेंट है वो क्लोरीन मिला देने से पानी में नीचे बैठ जाते हैं और पानी साफ हो जाता है। आगे देखते हैं, नाभिकीय संलयन को ताप नाभिकीय अभिक्रिया भी कहते हैं क्योंकि क्योंकि संलयन के लिए अत्यधिक उच्च तापमान की स्थितियों की आवश्यकता होती है, इसलिए संलयन के लिए अत्यधिक उच्च तापमान की स्थिति स्थितियों की आवश्यकता होती है, इसलिए नाभिकीय संलयन को ताप नाभिकीय अभिक्रिया कहा जाता है। श्वेत रक्त कण रक्त कण कहलाता है। तो जो श्वेत रक्त कण है ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है, और ल्यूकोसाइट्स जो है हमारे शरीर के प्रतिरोधक क्षमता के लिए जाने जाते हैं। हमारे शरीर को यही प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं, प्रदान करते हैं। यानी बाहर से अगर कोई जीवाणु विषाणु हम पर आक्रमण करता है तो ये ल्यूकोसाइट्स ही हैं जो हमारे शरीर को बचाते हैं, उनसे लड़कर रक्षा करते हैं। ये श्वेत रक्त कणिकाएं हैं। रक्त में दो प्रकार की कणिका होती है, एक श्वेत रक्त कणिका होती है, एक लाल रक्त कणिका होती है। एड्स किसके संक्रमण के कारण होता है? तो ये विषाणु के कारण होता है, वायरस के कारण। और सोडियम क्लोराइड को कहा जाता है टेबल साल्ट। सोडियम क्लोराइड को टेबल साल्ट भी कहा जाता है। एंथ्रॉक्स रोग किसमें पाया जाता है? एंथ्रॉक्स रोग जो है वो किसमें पाया जाता है? तो एंथ्रॉक्स रोग जो है वो गाय और भैंस में पाया जाता है। बुनसेन बर्नर्स किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बुनसेन बर्नर जो है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो बुनसेन बर्नर जो है वो बर्नौली के सिद्धांत पर काम करता है। तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपके साइंस के। अगर आपको ये अच्छा लगता है ये वीडियो और आपके काम का है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ वो आपको तुरंत मिल जाए। तो तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आगे क्वेश्चन में। ये इसका पाँच पार्ट है और मैं वीडियो कंटिन्यू रखने वाला हूँ।